लौकी की जो सब्ज़ी होती है ना, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल सब्ज़ी होती है और ख़ास तौर पे लोगों को पसंद भी नहीं आती है। लेकिन अगर आपके पास इसकी सही रेसिपी है ना तो ये आपकी फेवरेट होने वाली है। तो आज मैं आपके साथ में बिल्कुल Traditional राजस्थानी loki ki sabji शेयर करूँगी। आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि लौकी इतनी टेस्टी भी बन सकती है और बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल है, आप कभी सोच भी नहीं सकते कि लौकी को इस तरह से भी हम बना सकते हैं। तो अभी यहाँ पे मैंने दो छोटी साइज़ की लौकी ले ली है, लगभग 500 ग्राम के करीब लौकी है और इसमें यहाँ पे मैंने चार है ना नॉर्मल साइज़ के प्याज ले लिए। इन सबको कट कर लिया अच्छे से। प्याज और लौकी को बड़े बड़े पीसेस में कट किया है और हरी मिर्ची को भी मैंने कट कर लिया है। अभी चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर डाल देंगे तेल। जो नॉर्मली हम तेल डालते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे और नॉर्मल रिफाइंड ऑयल डाला है मैंने, आप चाहे तो सरसों के तेल में भी इसे बना सकते हैं। अभी एक चम्मच डाल दी राई, आधा चम्मच जीरा और इसके साथ में एक चम्मच डाल देंगे सौंफ और एक चौथाई चम्मच करीब हम इसमें हींग का पाउडर डाल देंगे। सूखे मसालों को अच्छे से है ना तिड़कने देंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम पे रखना है और जो हरी मिर्ची हमने कट करके रखी थी वो इसमें डाल देनी है। एक मिनट के लिए हरी मिर्च को अच्छे से भून लेना है। उसके बाद जो प्याज हमने कट करे थे वो इसमें डाल देने हैं। अभी प्याज को भी हमें अच्छे से भून लेना है, मतलब हल्का सा पिंक होने तक भुनना है, बहुत ज़्यादा इसका कलर जो है ना डार्क नहीं करना है। बस जब तक कि इनकी जो लेयर्स है ना अच्छे से खुल ना जाए और इनका कलर हल्का सा पिंक ना हो जाए। तो अभी देख सकते हैं प्याज का जो कलर है ना वो पिंक हो गया है। गैस की फ्लेम अभी मीडियम पे ही चल रही है। और अब जो हम इसमें ना जो लौकी कट कर रखी थी रखी थी ना वही हम इसमें डाल देंगे। तो लौकी को मैंने डाल दिया है इसके अंदर और लौकी बहुत ज़्यादा ताज़ा थी, मतलब नरम थी, इस वजह से इसका हल्का सा जो कलर है ना वो ब्लैक ब्लैक हो गया है। लौकी को जैसे ही हम कट करते हैं वो ब्लैक ब्लैक होना स्टार्ट हो जाती है। अभी इसमें है ना नमक और हल्दी डाल देंगे। तो हल्दी डाल दी मैंने आधा छोटी चम्मच और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया मैंने। यहाँ पे लगभग एक सवा चम्मच के करीब मैंने नमक डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक और हल्दी डालने की वजह से ये जल्दी से है ना कुक हो जाएगी। वैसे भी ऑयल थोड़ा सा इसमें ज़्यादा है तो इसे कुक होने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पे लीड लगा दी है मैंने और लगभग इसको पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसी तरह से पकने दिया था। अभी देख सकते हैं काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है और लौकी जो है ना नाइन्टी परसेंट तक कुक हो गई है। अभी मैंने आपको तोड़ के भी दिखाया है तो मतलब अच्छे से कुक हो गई है। अभी बाकी के मसाले ऐड कर देते हैं इसमें। तो यहाँ पे धनिया पाउडर और मिर्च का पाउडर डाल दिया है। दो चम्मच करीब धनिया पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार के लिए और फिर से इसे है ना दो मिनट के लिए हम ढक के और पकने देंगे इन मिर्च और धनिया पाउडर के साथ में। तो दो मिनट तक पकने के बाद में फिर से हम इसे हटाएंगे और अभी देख सकते हैं लौकी जो है ना अच्छे से पक गई है और इसका जो ऑयल था ना एक्स्ट्रा वो भी रिलीज हो गया है। तो अभी हम इसमें डालेंगे बेसन।
तो यहाँ पे क्या करना है आपको, बेसन को जो है ना आ, मतलब तीन से चार चम्मच करीब आपको बेसन डाल लेना है और उसके बाद में अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अभी मैंने यहाँ पे लगभग तीन चार चम्मच करीब बेसन डाला था और मिक्स किया। मुझे हल्का सा बेसन कम लग रहा था तो मैंने एक दो चम्मच और डाला है। तो आप भी अपनी ज़रूरत के हिसाब से डाल सकते हैं। मतलब आप जब इसे बनाओगे तो आपको पता चल जाएगी कि अगर कम लगे, मतलब अच्छे से कोटिंग होनी चाहिए लौकी के ऊपर बेसन की, इतना हमें बेसन डालना है। तो अभी देख सकते हैं अच्छे से ना कोटिंग हो गई है। तो एक बार के लिए अच्छे से चला लेंगे और फिर से इसे ढक्कन लगा के और वापस से पकने देंगे। अभी हम इसमें एक स्पेशल वाला फ्लेवर देंगे, एकदम स्मोकी वाला। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने कोयले ले लिए और इनको रख दिया गैस को चला के, मतलब ये अच्छे से जल जाए इसके लिए हम यहाँ पे गैस चला के और रख देंगे। दो मिनट ही लगेंगे और देख सकते हैं एकदम लाल हो गए कोयले, मतलब अच्छे से जल गए हैं। तो अभी हम चलते हैं सब्जी की तरफ। अभी देखिए सब्जी भी ना अच्छे से स्टीम हो गई, मतलब जो बेसन का कच्चापन है ना वो दूर हो गया है। तो इसमें थोड़ा सा डालेंगे अमचूर पाउडर, एकदम जो प्याज का मीठा वाला टेस्ट है ना उसको बैलेंस करेगा ये अमचूर पाउडर। और इसी के साथ में फाइनल डाल देंगे हम हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये सब्जी। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, एक बार के लिए अच्छे से मिक्स कर लेना है और अभी गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। और इसमें कोई भी कटोरी, प्लेट या जो भी आप रखना चाहें जिसमें आप वो कोयला रख सकें जला हुआ, उस हिसाब से आपको कोई भी एक बर्तन रख लेना है। और उसके बाद में ये जला हुआ जो कोयला है ना ये इसके अंदर रख देंगे और इसमें थोड़ा सा हम घी रखेंगे, मतलब ज़्यादा नहीं, यहाँ पे बिल्कुल ज़रा सा। अभी तो सर्दियाँ हैं तो घी बिल्कुल जमा हुआ है तो मैंने इसे हाथ से उठा के रख दिया था। तो थोड़ा सा घी रखना है ताकि एकदम घी वाला जो स्मोकी फ्लेवर है ना वो इसके अंदर आ जाए। काफ़ी अच्छा लगता है इस तरह से। तो अभी इसको ऐसे करके और हम साइड में रख देंगे। और अभी इसके साथ खाने के लिए हमें ना एक मस्त सी रोटी बनाते हैं। मतलब अगर आप सिंपल रोटी पराठे से बोर हो गए ना तो आप ये वाली ट्राई करना, मतलब एक तरह से घी का पराठा ही है। तो बीच में हम लगा देंगे अच्छे से घी और उसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा देंगे और फिर बाद में इसको क्या करना है, हमें फोल्ड कर लेना है, मतलब जो है ना इसको अच्छे से पैक कर लेना है। जैसे हम कोई भी स्टफिंग वाला पराठा बनाते हैं और उसे स्टफिंग को पैक करते हैं, इसी तरीके से घी और आटे को ना अच्छे से अंदर पैक कर लेना है और इस तरह से प्रेस कर लेना है। और फिर थोड़ा सा सूखा आटा डाल के और हमें इसकी मतलब राउंड शेप में ही रोटी बेल लेना है। आप वैसे इसे इसे मतलब स्क्वायर शेप में बेल सकते हो, अलग अलग लेयर पे अलग अलग घी लगा लगा के इसको फोल्ड करके और ऐसे भी बना सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, मतलब क्योंकि जो सब्जी है ना उसमें भी घी वाला स्मोकी फ्लेवर है, फिर इसके साथ ये वाला जो आप इस तरह से सेकेंगे ना रोटी को घी लगा के, तो मतलब एक तरह से पराठा ही है, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है ऐसी वाली सब्जी के साथ में। और फिर इसके साथ दही या छाछ अगर आप खाते हैं तो मज़े आ जाएंगे आपको। अगर आप राजस्थानी होंगे तो आपको पता होगा कि ये टेस्ट कितना एकदम यूनिक लगता है, मस्त।
तो इस तरह से आप बना सकते हैं रोटी को, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इस वाली सब्ज़ी के साथ तो मतलब गर्मा गर्म सब्ज़ी और गर्मा गर्म रोटी अगर इस तरह से खाएंगे ना आप, तो आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। मतलब लौकी अगर किसी को नहीं भी भाती होगी ना तो भी उसे पसंद आने वाली। एक बार आप लौकी को इस तरह से ट्राई करना, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये वो loki ki sabji ही खा रहे हैं, इतनी टेस्टी बनी थी सब्जी। तो मस्ट ट्राई रेसिपी है, ट्राई ज़रूर करना और अपना एक्सपीरियंस है ना कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। और जो ये इस तरह से आप जब भी रोटी पराठा कुछ भी सेकते ना, तो अगर गर्मा गर्म खाना है तो अच्छे से एकदम कुरकुरा मतलब एकदम क्रिस्पी कर लेना है, बहुत ही अच्छा लगता है एकदम क्रंची क्रंची। तो चलिए रोटी और सब्ज़ी दोनों बनके हो गई है रेडी। अभी देख लेते हैं सब्ज़ी। तो एकदम से अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर है ना सब्ज़ी के अंदर आ गया है, काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। तो जो कोयला रखा था ना हमने, उसको हम हटा देंगे और एक बार के लिए सब्ज़ी को चला लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और चलो अब हम जो है ना रोटी को सर्व कर देते हैं फटाफट से। तो यहाँ पे एक थाली ले ली है मैंने, गर्मा गर्म जो हमने पराठा बनाया था वो रख दिया है। और अब रख देते हैं सब्जी, जो कि बहुत ही एकदम यम्मी लग रही है और वाकई में बहुत टेस्टी बनी थी। आप ट्राई ज़रूर करना एक बार मेरे कहने में। और इसके साथ रख देते हैं ताज़ा ताज़ा दही और हमारी थाली बनकर तैयार है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली सारी वीडियोस आपको मिलती रहे।